दोस्तों, बाजार में आने वाला है एक बड़ा ही अमेजिंग आईपीओ, नाम है Hyundai Motors India Limited. अब यहाँ तक जैसा कि आप जानते हैं टाटा मोटर्स लिस्टेड है, यहाँ पर मारुति सुजुकी लिस्टेड है, महिंद्रा एंड महिंद्रा लिस्टेड है, लेकिन यहाँ पर और कोई अदर एंटिटी जो कि पॉपुलर कार ब्रांड है इंडिया में वो लिस्टेड नहीं है। तो फिलहाल यहाँ पर जो Hyundai Motors India Limited है उन्होंने अपने पेपर्स वगैरह सबमिट कर दिए थे और अभी उनसे जुड़ी कुछ लेटेस्ट जानकारी नजर आ रही है। और ऐसे में अगर जो है इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम बेसिकली इस आईपीओ का जानेंगे तो आपको बड़ी खुशी महसूस होगी और इसकी कुछ और डिटेल्स जब मैं आपके सामने रखूंगा तो आप अगेन ये जो है बिल्कुल जान करके खुशी महसूस करेंगे कि इस कंपनी में अगेन जो है बहुत बढ़िया ग्रोथ के चांसेस बचे हुए। तो यहाँ पर सबसे पहला अभी बेसिकली जो है आईपीओ की टेंटेटिव डेट्स फाइनल नहीं हुई है, क्या प्राइस बैंड आ सकता है या क्या प्राइस बैंड होगा वो एग्जैक्ट फाइनल नहीं है, लेकिन उनके सभी की एक्सपेक्टेशंस नजर आती हैं, वो यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले Hyundai Motors India Limited का आईपीओ कब हमें जो है बाजार में देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पर इसकी जो टेंटेटिव डेट्स हैं वो अक्टूबर के मिड महीने में जो है बेसिकली मिड जो है कहीं ना कहीं उसमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आप ऐसा सोच सकते हैं कि लगभग अक्टूबर ग्यारह से अक्टूबर उन्नीस के बीच में कहीं ना कहीं जो है इस आईपीओ की टेंटेटिव डेट्स हो सकती है। इन डेट्स के बीच में हमें जो है ये आईपीओ लाइव होता हुआ दिखाई दे सकता है। इसके बाद दूसरा मेजर क्वेश्चन इस स्टॉक से रिलेटेड नजर आता है कि आईपीओ का प्राइस बैंड क्या हो सकता है। देखिए, price band directly market capitalisation को अफेक्ट करता है, तो यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहां पर जैसा कि करंट जो है जो भी न्यूज़ मार्केट में सर्कुलेट हो रही हैं उनसे पता लगता है कि इसका जो प्राइस बैंड है वो एक हज़ार से तो ऊपर ऊपर रहता हुआ नजर आएगा, कहीं ना कहीं ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ, बारह सौ, साढ़े बारह सौ इस रेंज के अंदर हमें जो है ये प्राइस बैंड देखने को मिल सकता है। और आगे भी जो कैलकुलेशंस बेसिकली मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा वो हम इसी एक्सपेक्टेड प्राइस बैंड को लेकर के डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक एक्सपेक्टेड प्राइस बैंड जब नजर आ जाता है तो मार्केट कैपिटलाइजेशन निकालनी भी ईजी होती है और डेटाज भी निकालना ईजी होती है। तो यहाँ पर हम इसे एक्सपेक्टेड आंकड़ा मान करके चल लेते हैं। तो यहाँ पर सेम सिनेरियो में अब अगर जो है Hyundai Motors की मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात की जाए तो यहाँ पर Hyundai Motors की मार्केट कैपिटलाइजेशन कहीं ना कहीं एक लाख करोड़ के आसपास या उससे ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर प्राइस बैंड हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ तक देखने को मिलता है तो यहाँ पर मार्केट कैपिटलाइजेशन के सिनेरियो में ये कंपनी जो है जो है बेसिकली टाटा मोटर्स से भी काफ़ी छोटी है, महिंद्रा एंड महिंद्रा से भी काफ़ी छोटी है, मारुति सुजुकी से भी काफ़ी छोटी है और लगभग चौथे पांचवें नंबर पर कहीं ना कहीं ये लिस्टेड एंटिटी बनती हुई नजर आ सकती है। इसके बाद अगर इस कंपनी का अगेन सबसे इंपॉर्टेंट आंकड़ा ग्रे मार्केट प्रीमियम जानने की कोशिश की जाए तो यहाँ पर बेसिकली जो आईपीओ होता है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है ग्रे मार्केट प्रीमियम। ये वो होता है कि जो है हमें स्पेसिफिक आईपीओ पर कितना लिस्टिंग गेन्स मिल सकता है, इसका जो भी एक्सपेक्टेड नंबर्स होते हैं वो हम ग्रे मार्केट प्रीमियम से कहीं ना कहीं अंदाजा लगा लेते हैं। आप डिफरेंट वेबसाइट्स पर जो है डिफरेंट तरीके के ग्रे मार्केट प्रीमियम जाकर के चेक कर सकते हैं। तो फिलहाल जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है, देखिए अब यहां से अगर तीन चार दिन पहले चला जाए तो इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम था लगभग साढ़े सात सौ रुपए प्रति शेयर, सात सौ बीस रुपए प्रति शेयर इस प्रकार का दिखाई देता था। अब कल के दिन अगर ये आंकड़ा मैं आप लोगों के साथ साझा करूं तो ये पांच सौ रुपए पर आ चुका था। तो यहां पर जो ग्रे मार्केट प्रीमियम आज से पिछले दिन देखने को मिल रहा था पाँच सौ रुपए के आसपास देखने को मिल रहा था। जो आज करंट डे में इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने को मिल रहा है वो लगभग पाँच सौ साठ से पाँच सौ सत्तर रुपए के आसपास है। और अगर प्राइस बैंड अगेन हज़ार से बारह सौ का एक्सपेक्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं चालीस से पैंतालीस प्रतिशत के आसपास के एक्सपेक्टेड रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। अगेन जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कितना बड़ा आईपीओ साइज हो सकता है, तो पच्चीस हज़ार करोड़, चौबीस हज़ार करोड़, छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास का कहीं ना कहीं जो है आईपीओ साइज है। और अगेन दूसरी बात मैं आपको बता दूं, जितना बड़ा बेसिकली जो है आईपीओ साइज होता है उतने ही बेसिकली जो है आ, लिस्टिंग यानी कि हमें जो है आईपीओ मिलने के चांसेस हैं वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर अब पच्चीस हज़ार करोड़ का तो साइज ही है, ठीक है, एक लाख करोड़ की मान लो इन्वेस्टमेंट आ गई तब भी चार गुना ही हुआ, डेढ़ लाख करोड़ की मोटा मोटा जो है भारी इन्वेस्टमेंट मानी जाती है, तो डेढ़ लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट आ गई तो भी कितना हुआ, छह गुना हुआ। तो यहाँ पर जो है आईपीओ मिलने के चांसेस जो है ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि आईपीओ साइज बहुत बड़ा है। एलआईसी का सेम एग्जाम्पल ले सकते हैं, एलआईसी जैसे कुछ और बड़े आईपीओ जो है उतने बड़े नहीं लेकिन लगभग उनकी जो है लिमिट के आसपास के जो आईपीओ निकल करके आए हैं उनमें भी सेम चीज़ें हमको देखने को मिली हैं। तो जितना बड़ा आईपीओ साइज होगा उतने ही अलॉटमेंट के चांसेस जो है निवेशकों के बढ़ जाते हैं और जितने अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं उतना ही ग्रे मार्केट प्रीमियम जो है थोड़ा सा कम होता चला जाता है। यहाँ पर अलॉटमेंट के चांसेस जितने कम होंगे उतना जीएमपी ज़्यादा होगा, जितने ज़्यादा होंगे उतना जीएमपी थोड़ा थोड़ा कम होता चला जाएगा। तो ये जो है आ, सारा माजरा होता है। अब बात करते हैं यहाँ पर रेवेन्यू कितना है कंपनी का। तो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस का रेवेन्यू हमारे सामने है, आप जाकर के चेक कर सकते हैं। साठ हज़ार करोड़ के आसपास के आंकड़े कहीं ना कहीं नजर आते हैं फाइनेंशियल दो हज़ार तेईस में। अब यहाँ पर जब साठ हज़ार करोड़ का रेवेन्यू इसने खींचा है तो यहाँ पर टाटा मोटर्स का रेवेन्यू इससे मल्टीफोल्ड है, ठीक है, इससे लगभग आठ गुना का रेवेन्यू जो है टाटा मोटर्स लेकर के आती है। चार लाख पैंतालीस हज़ार करोड़ के आसपास का करंट ईयर का जो रेवेन्यू है वो भी टाटा मोटर्स का चल रहा है, तो इससे आठ गुना साइज में बड़ा है। सेम यहाँ पर महिंद्रा एंड महिंद्रा का जो रेवेन्यू है एक पॉइंट इकतालीस लाख के आसपास है, तो अगेन इससे तीन गुना बड़ा है। टाटा मोटर्स की बात जो है, टाटा मोटर्स नहीं सॉरी मारुति सुजुकी की अगर बात की जाए तो एक पॉइंट छियालीस लाख के आसपास लाख करोड़ के आसपास का रेवेन्यू है, तो इससे अगेन जो है तीन गुना बड़ा है। तो यहाँ पर इसका फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस का एक्सपेक्टेड आंकड़ा जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, जो कि अभी नाइन मंथ्स का जो डेटा हमारे पास अवेलेबल है, तो उसी के एवरेज उठा करके हम जो है फोर्थ मंथ का भी जो है अप्लाई उसके अंदर कर देते हैं, तो कितना होगा लगभग लगभग जो है इसका फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस का जो एग्जैक्ट आंकड़ा है वो लगभग सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़ के आसपास आ सकता है। तो यहाँ पर रेवेन्यू बेसिस में ये कंपनी काफी छोटी है और अगेन मैं आपको कहना चाहूंगा छोटी कंपनी मोर एग्रेसिव तरीके से आगे बढ़ती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर अगेन जो है ये एक जो है गुड न्यूज़ है। तो यहाँ पर ग्रोथ ऑफ स्कोप काफी ज़्यादा है। अब Hyundai Motors top ten top fifteen जो है हाई सेलिंग कार्स हैं उनके अंदर अपनी गाड़ियां बेसिकली उसकी देखने को मिलती हैं, जिसमें क्रेटा इनकी टॉप सेलिंग है, आई ट्वेंटी जो है अच्छी सेल हो रही है। तो यहाँ पर इस प्रकार की बहुत सारी जो है गाड़ियां हैं तो बहुत बढ़िया परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। और किया मोटर्स की बात की जाए तो वो भी Hyundai Motors का ही एक सब पार्ट है, तो यहाँ पर आप ये भी जानना बहुत जरूरी है आपके लिए। अगेन अगर कंपनी की वैल्यूएशंस का आंकड़ा निकाला जाए कि अगर देखिए वैल्यूएशन से ही पता लगता है कि फिर यहाँ पर लिस्टिंग गेन के चांसेस भी बचते हैं, लिस्ट होने के बाद कुछ बढ़ोतरी आएगी कि नहीं उसकी गुंजाइश भी कहीं ना कहीं हमें वैल्यूएशन से देखने को मिलती है, क्योंकि अगर वैल्यूएशन ही सीधा सीधा बहुत महंगी आ गई तो फिर तो यहाँ पर जो है लिस्टिंग गेन के बाद भी आगे रिटर्न की गुंजाइश थोड़ी कम बचती है। तो ये सारी जो है चीज़ें देखते हैं एक बार। तो यहाँ अगर करंट सिनेरियो देखा जाए तो आज के समय में टाटा मोटर्स का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो सबसे कम है, तो यहाँ पर सॉरी टाटा मोटर्स का रेवेन्यू सबसे कम है। सो अगेन टाटा मोटर्स का जो बेसिकली प्राइस टू अर्निंग ratio है वो कितना है, टेन के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद महिंद्रा एंड महिंद्रा की बात की जाए थर्टी थ्री थर्टी फोर के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा हम जो है मारुति सुजुकी की बात करें तो मारुति सुजुकी का जो current price to earning ratio है वो अट्ठाईस उनतीस के आसपास कहीं ना कहीं सीमित रहता है। और अगर इस स्पेसिफिक प्राइस बैंड को और मार्केट कैपिटलाइजेशन को मैं कंसीडर कर लेता हूं तो यहाँ पर Hyundai Motors का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो लगभग बाईस के आसपास, इक्कीस, बाईस, तेईस, इस रेंज के आसपास निकल करके आता है। तो अगर ये है बाईस, इक्कीस, तेईस, तो ये ओवरऑल सेक्टोरियल वैल्यूएशन की एवरेज के आसपास है, उससे थोड़ा सा नीचे है, तो ये कहीं ना कहीं एक सही आंकड़ा हो सकता है। तो यहाँ पर ये कुछ अमेजिंग डिटेल्स हैं Hyundai Motors के I P O से रिलेटेड। जब ये सारी डिटेल्स फाइनलाइज हो जाएंगी तो अगेन एक डेडिकेटेड वीडियो आप लोगों के सामने बिल्कुल पेश की जाएगी और हर एक अमेजिंग पॉइंट, हर एक अमेजिंग आंकड़ा जो भी बाजार में चल रहा है उसको बड़ा सुलझा हुआ आपके सामने पेश किया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। और आप में से कितने ऐसे जो है निवेशक हैं जो स्पेसिफिक Hyundai Motors के I P O आने से खुश हैं और इसमें इन्वेस्ट करना भी काफ़ी हद तक पसंद करेंगे? कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने क्वेश्चंस डालना मत भूलिएगा।